Hello friends, good morning, welcome to my channel. कैसे हैं आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स, सुबह हो गई है और ये है हमारे घर के बैक साइड का नज़ारा। बहुत ही अच्छा लगता है यहाँ पे, काफ़ी हरे भरे पौधे लगे हैं और सुबह की खिली खिली जब धूप यहाँ आती है तो इधर बैठने में बहुत ही मनमोहक लगता है। और ये देखिए हमारी गुड़िया रानी सोकर उठ गई हैं और इनको उठते ही कुछ ना कुछ खाने के लिए चाहिए। और ये हैं हमसे बहुत नाराज़, क्योंकि हफ्ते भर से क्वार्टर शिफ्टिंग के चक्कर में ना तो कोई अच्छा सा वीडियो बन पाया है और ना ही कोई अच्छी सी रेसिपी। तो इनका कहना है आज आप कैसे भी करके मुझे कुछ अच्छा सा नया सा बनाकर खिलाओ। तो फ्रेंड्स, मैं घर के फटाफट से सारे काम कर लेती हूँ फिनिश। बेटा मेरा स्कूल चला गया है और इनकी आज हमने कर दी है छुट्टी। आज इनको सबसे पहले कुछ बनाकर खिलाऊंगी तभी ये स्कूल जाएंगी। और इधर दीपावली के कुछ पटाखे बचे हुए थे, पॉपअप वगैरह, तो ये देखिए इसको फोड़ने में लगी हैं। और और मेरा सारा काम घर का फिनिश हो गया है और मैंने स्नान भी कर लिया है। तो अब मैं कर लेती हूँ भगवान की पूजा। तो फ्रेंड्स, क्वार्टर तो हमने शिफ्ट कर लिया है, हम भटिंडा से आ गए हैं अमृतसर, लेकिन अभी सेटिंग थोड़ा बहुत बाकी है। सेटिंग तो घर की चलती ही रहेगी, लेकिन मैंने सोचा चलो आज एक अच्छा सा वीडियो बनाते हैं और ऐसी बहाने बच्चों के खाने के लिए कोई अच्छी सी रेसिपी भी बन जाएगी। तो ये देखिए मैं भगवान की पूजा कर ले रही हूँ। आप हमारे वीडियो में एंड तक बने रहिए और देखिए मैंने क्या-क्या बनाया है बच्चों के लिए। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो पूजा तो हमारी हो गई है और मैंने यहाँ तुलसी जी को लगा रखा है, तो मैं इनको जल दे देती हूँ। और ये देखिए, ये है हमारा छोटा सा किचन। बहुत बड़ा किचन तो नहीं है, लेकिन फिर भी जो भी है बहुत ही अच्छा है। हर जगह से मुझे यहाँ अच्छा लगा किचन, काफ़ी स्पेसियस है और काफ़ी रैक वगैरह बने हैं बर्तन और हर सामान रखने के लिए। तो फ्रेंड्स, गवर्नमेंट क्वार्टर्स तो हैं ही, आप गवर्नमेंट क्वार्टर्स की हालत तो जान ही सकते हैं, लेकिन फिर भी यहाँ का मुझे किचन और क्वार्टर ठीक लगा। तो ये देखिए मैं फटाफट से श्रुतिका के लिए कुछ बना देती हूँ। तो मैंने चिप्स मंगाए थे दीपावली में। अब की बार मैं दीपावली में कुछ भी बच्चों के लिए बना नहीं पाई, तो मैंने रेडीमेड मार्केट से ही सारी चीज़ें ली थी। तो चिप्स थोड़ा सा बचा था, तो पहले मैं इसको बना के दे देती हूँ तल के, ये खाती रहेगी, तब मैं आगे की तैयारियाँ कर लूँगी तब तक। तो फ्रेंड्स, चिप्स मैंने फ्राई कर लिए हैं, तल लिए हैं और अब मैं दे देती हूँ अपनी बेटी को खाने के लिए। और इधर हम शुरू करते हैं अपनी रेसिपी। तो ये देखिए मैंने ले ली है एक बड़ी सी परात या थाली, कुछ भी आप ले सकते हैं। और इसमें हम लेंगे दो कप मैदा। तो फ्रेंड्स, मैं आप लोगों को बता दूं कि आज मैं बना रही हूँ मठरी, क्योंकि मैंने दीपावली पे बच्चों के लिए कुछ भी नहीं बनाया था, सारा मार्केट से ही मंगाया था। बच्चों को घर की चीज़ें काफ़ी अच्छी लगती हैं, तो बच्चे बोल रहे थे मम्मी कुछ बनाओ कुछ बनाओ, तो मैंने थोड़ा क्वार्टर और रूम सेट कर लिया है। मैंने सोचा चलो आज कुछ बनाती हूँ बच्चों के लिए, तो ये मैं बना रही हूँ मठरी। और आज मैं आप लोगों को पांच अलग अलग डिज़ाइनों से मठरी बनाकर दिखाऊंगी और बहुत ही टेस्टी क्रिस्पी करारी हमारी मठरी बनकर तैयार होती है। तो ये देखिए मैंने इसमें नमक डाल दिया है और अब हम अजवाइन लेकर उसको हाथों पे क्रश करके इसमें डाल देंगे। इससे बहुत ही अच्छा इसमें फ्लेवर आ जाता है और इसको अच्छे से मिक्स करेंगे।
जब ये सब चीज़ें अच्छे से मिक्स हो जाएं तो हम लगाएंगे आटे में मोयन देंगे। तो ये देखिए मैंने यहाँ पे ले लिया है तेल, ये जो है सनफ्लावर का ऑयल है। आप इसको देसी घी से भी मोयन दे सकते हैं, बहुत ही अच्छे बनते हैं। लेकिन मैं यहाँ पे सनफ्लावर के ऑयल से इसमें मोयन दे रही हूँ, इससे भी बहुत ही khasta karari हमारी mathari बनकर तैयार होती है। तो ये देखिए मैं इसमें अच्छे से इसको मसल मसल कर हाथों से अच्छे से मिक्स करूँगी ताकि हमारा तेल, अजवाइन, नमक सारा चीज़ अच्छे से आटे में मिक्स हो जाए और बहुत ही अच्छा मोयन लग जाए। और मोयन अच्छा लगता है तो हमारे जो mathari या namakpare बनते हैं वो बहुत ही khasta karare बनते हैं। और ये देखिए हमारे आटे में अच्छे से मोयन लग गया है। हम इसको चेक करेंगे। चेक करने के लिए हम इसको इस तरह से मुट्ठी में आटे को लेकर बांधेंगे और ये काफ़ी अच्छे से बाइंड हो जाता है। देखिए मैं इसको इस तरह से मुट्ठी में ले रही हूँ और इसको मैं इस तरह से तोड़ने की कोशिश कर रही हूँ, लेकिन ये झटपट से नहीं टूट रहा है, थोड़ा इस पे जोर देना पड़ा। इसका मतलब है कि हमारे जो मैदे में मोयन है वो काफ़ी अच्छे से लग गया है। इससे हमारी जो mathari बनेगी वो काफ़ी khasta karari बनेगी। और अब मैं ले ले रही हूँ पानी। तो यहाँ मैंने थोड़ा गुनगुना पानी लिया है क्योंकि मौसम थोड़ा ठंडा हो गया है। आप नॉर्मल पानी से भी आटा लगा सकते हैं, लेकिन ठंडे मौसम में हल्के गुनगुने पानी से आटा लगाने से जो मैदा है ये काफ़ी अच्छे से गुथ जाता है और काफ़ी सॉफ्ट हो जाता है। तो बस मैं थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर इसमें आटे को अच्छे से लगा लेती हूँ, सॉफ्ट गूँथ कर तैयार कर लेती हूँ। तो फ्रेंड्स ये देखिए मैं आटा इधर गूँथ ले रही हूँ। और जब भी कोई खाने पीने वाली चीज़ किचन में बनाओ ना तो एक तो किचन में बहुत ही अच्छी खुशबू आती है और बच्चे जो हैं वो आगे पीछे घूमने लगते हैं कि कब बनेगा कब बनेगा। और ये देखिए हमारी ये गुड़िया रानी, इनसे इंतज़ार नहीं हो रहा है और ये कितनी खुश हैं, किचन में आके खड़ी हैं, बोली मम्मी कढ़ाई में क्या डाल के रखी हो, एक भी बार बनाई कि नहीं। और बोल रही मुझे आटा दे दो, मैं ऐसे गोल गोल करके मैं ही बना देती हूँ, आप बहुत टाइम लगा रही हो। तो लीजिए फ्रेंड्स, बातों ही बातों में हमने आटा गूँथ कर तैयार कर लिया है। और ये देखिए आप कितना सॉफ्ट और अच्छा आटा लगा लिया हमने। तो अब मैं ले ले रही हूँ इस तरह से एक पॉलीथीन और इसमें इस आटे को करके रख दूँगी। इससे होगा क्या कि हमारा जो आटा है वो ऊपर से ड्राई नहीं होगा, इसमें बाहर से एयर नहीं लग पाएगी और हमारा जो आटा है वो ऐसे ही सॉफ्ट और मॉइस्चर इसमें बना रहेगा। और इधर देखिए हमारे घर के बैक साइड में एक बड़ा सा जामुन का पेड़ था, तो आज इसको हम लोगों ने कट कराया है क्योंकि धूप जो है वो अच्छे से आ नहीं रही थी घर के पास, काफ़ी बड़ा पेड़ था और ठंडियाँ शुरू हो गई हैं तो बच्चों पीछे बैठ के अच्छे से धूप ले लेते हैं। तो बस हमने उसको कट कराया और मैं वहाँ पे थोड़ा सा गंदगी हो गई थी तो झाड़ू वगैरह लगा रही थी क्योंकि श्रुतिका बार बार पीछे ही जा रही थी। और फिर से मैं आ गई हूँ किचन में और मैंने आटा निकाल लिया है इस तरह से पॉलीथीन से और थोड़ा सा उसको मसल के अच्छे से सॉफ्ट कर लिया है। और अब हम इसको किचन के ही प्लेटफॉर्म पे इस तरह से रोल रोल कर लेंगे। और अब मैं इसको चाकू से इस तरह से चार पार्ट्स में अलग-अलग कर ले रही हूँ, बड़े-बड़े पार्ट्स में। तो ये देखिए मैं इसको चाकू से कट कर ले रही हूँ बड़े-बड़े पार्ट्स में चार।
और एक पार्ट्स को मैं बाहर रखूँगी, बाकी सारे को इस वापस से पॉलीथीन में रख कर अच्छे से ढक के रख दूँगी ताकि ये सॉफ्ट ही बना रहे। और यहाँ मैंने ले ली है कटोरी और कटोरी में मैं ले ले रही हूँ एक से डेढ़ चम्मच मैदा। और अब मैं इसमें डालूँगी एक चम्मच देसी घी और इसको अच्छे से मिक्स करके इसका पेस्ट बनाऊँगी। तो फ्रेंड्स, आप यहाँ इस मैदे में देसी घी का ही यूज कीजिएगा, इससे हमारी मठरी जो है वो काफ़ी कुरकुरी बनती है। और इसको मैं इसमें अच्छे से मिक्स कर ले रही हूँ। अगर आपको लगे कि ये अच्छे से मिक्स नहीं हो रहा है, घी हमारा थोड़ा जम सा गया है, तो आप हल्का सा इसको गरम कर लीजिएगा तो ये काफ़ी अच्छे से मिक्स हो जाएगा। और इसको इस तरह से मिक्स करते हुए अच्छे से एक स्मूथ सा पेस्ट बनाकर हमको रेडी कर लेना है। और मैं आगे आपको बताती हूँ कि इस पेस्ट का हमें क्या यूज करना है। तो ये देखिए, यहाँ मैंने इसको अच्छे से मिक्स करके इसका एक स्मूथ सा पेस्ट बनाकर बिल्कुल तैयार कर लिया है। और अब हम अपने आटे की बॉल लेंगे और मुझे लग रहा था कि ये थोड़ा ज़्यादा ही बड़ा हो गया है तो मैंने इसको दो पार्ट्स में कर लिया है आटे को। और इसको हम इस तरह से हाथों से प्रेस करके गोल कर लेंगे। और अब हम एक इसकी रोटी बनाकर तैयार करेंगे। तो ये देखिए, मैंने एक रख दिया है और एक को हम बेलन से अच्छे से बेल कर और इसकी एक रोटी बना लेंगे बड़ी सी। जैसे हम रोटी बनाते हैं सेम वैसे ही हमको इसको बड़ा सा बेल कर और रेडी करना है। तो ये देखिए, मैं इसको अच्छे से बेल रही हूँ। काफ़ी अच्छे से ये बन जाता है बेलते, क्योंकि हमने आटा काफ़ी अच्छा सॉफ्ट सा लगा रखा है। और ये देखिए, हमारी रोटी बनकर तैयार है, आप देख सकते हैं। ना हमें बहुत मोटा बनाना है इसको, ना ही बहुत पतला। और अब हम जो हमने पेस्ट बनाया था मैदे और घी का, उसको इस पर अच्छे से स्प्रेड करेंगे। तो यहाँ हमें जो ये पेस्ट है मैदे और घी का, इसको हमें पूरे रोटी पर अच्छे से स्प्रेड करना है। तो आप इस पेस्ट को चाहे तो स्पून से लगाइए या फिर हाथों से लगाइए, लेकिन इसको हमें पूरी रोटी पर काफ़ी अच्छे से लगाना है। इससे जो हमारी मठरी बनेगी ना, वो बहुत ही khasta karari बनेगी। और ये देखिए, मैंने पूरे पे अच्छे से स्प्रेड कर लिया है। तो अब मैं इसको इस तरह से रोल कर लूँगी, आप देख सकते हैं वीडियो में। इसको हमें थोड़ा टाइटली ही अच्छे से रोल करना है और इसको एक दो बार और इस तरह से घुमा देना है। और अब मैं इसको चाकू की सहायता से छोटे-छोटे पार्ट्स में कट करके अलग कर ले रही हूँ। तो हमें ना तो बहुत बड़े पार्ट कट करने हैं इसके, ना बहुत छोटे, बस नॉर्मल छोटे-छोटे हमको इसकी गोलियाँ बनाना है इस तरह से। और ये देखिए, मैं इसको कट कर ले रही हूँ और क्योंकि मैंने इसको रोल किया है तो हमारे इसमें काफ़ी परतें बनकर तैयार हो गई हैं। और इसको इस तरह से हथेली से दबाकर और इसकी छोटी-छोटी चकली बना लेंगे। और इसमें देखिए आप सारी परतें अलग-अलग दिख रही हैं। और अब हम क्या करेंगे कि एक लेंगे और उसको बेलन से इस तरह से बेल देंगे और बेल के छोटी-छोटी पूड़ियों जैसा बना लेंगे। तो ये देखिए, मैंने एक पूरी बनाकर तैयार कर ली है। और फिर से हम ये जो पेस्ट हमने बनाया है इसको इस पर लगाएंगे और इसको हम जैसे हम पराठे बनाते हैं ट्राई एंगल वाले, उस तरह से बनाकर मठरी तैयार करेंगे। तो ये देखिए, मैं इसको इस तरह से मोड़कर और ट्राई एंगल शेप में बना ली हूँ और ये हमारी बन गई है मठरी। ये बहुत ही अच्छी बनती है। जब इसको हम फ्राई करते हैं ना तो ये काफ़ी अंदर से खस्ता करारी रहती है, इसकी सारी परतें बिल्कुल अलग-अलग होती हैं। तो चलिए अब हम दूसरी डिज़ाइन बनाते हैं। तो देखिए, मैंने एक और लिया है आटे का बॉल और इसकी भी रोटी बनाकर तैयार कर ली है। नॉर्मल जैसे हम रोटी बनाते हैं सेम वैसे ही, बहुत ही ना पतला हमको ना ही बहुत मोटा।
तो हमारी रोटी बनकर तैयार हो गई और अब मैंने ले लिया है दो इस तरह से ढक्कन। आप बच्चों की दवा की बॉटल का ढक्कन ले लीजिए या कोई भी बड़ा साइज़ का ढक्कन जो भी आपको समझ में आए। तो मैंने यहाँ एक बच्चे की दवा की अपने बॉटल का ढक्कन लिया है और एक हाजमोले का, और इससे इस तरह से कट करेंगे तो हमारे काजू शेप कहिए या फिर मून शेप कहिए, बहुत ही अच्छा यूनिक डिज़ाइन बनकर आ जाता है हमारी मठरी में। देखिए मैं आपको बड़े वाले से भी कट करके दिखाती हूँ। बड़े वाले से काफ़ी अच्छा बनता है डिज़ाइन और बहुत ही आसानी से बहुत झटपट ये बनकर तैयार हो जाती हैं। बस हमको हल्का सा प्रेस करके इसको इस तरह से कट करते जाना है। और ये देखिए कुछ ही समय में बहुत सारी मठरी हमारी इस तरह की मून शेप के डिज़ाइन की बनकर तैयार होती है और बच्चों को बहुत ही पसंद आती है खाने में। जब इसको हम फ्राई करते हैं ना तो एक बहुत ही अलग सी यूनिक सी डिज़ाइन इसमें देखने में बहुत ही अच्छी लगती है, खाने में भी बहुत कुरकुरी। तो चलिए हमारी दूसरी डिज़ाइन पूरी हो गई है बनकर, तो हम तीसरी तर, तीसरी डिज़ाइन बनाते हैं मठरी की। तो ये देखिए मैंने आटे को इस तरह से लिया है, बॉल को आटे के, और कैंची की सहायता से बस इसको कट करते जाना है और इससे भी बहुत ही अच्छा यूनिक सा डिज़ाइन बनकर आ जाता है और बहुत ही झटपट बनकर तैयार होता है। और जब हम इसको फ्राई करते हैं ना तो ये इतना अच्छा, इतना khasta karare बनता है ये कि मैं आप लोगों से क्या ही बताऊँ। बस इसको हमें इस तरह से थोड़ा सा रोल करके चिकना करना है और इसको इस तरह से कट करते जाना है और बस कुछ ही मिनटों में आप बहुत सारी मठरी बनाकर तैयार कर सकते हैं। बच्चों को ये भी बहुत पसंद आती है। तो देखिए मैं इसको इस तरह से कट करती जा रही हूँ और जब भी आपको लगे कि थोड़ा सा इसका शेप चेंज हो रहा है तो आप हाथों से मसल कर इसको फिर से अच्छे से चिकना करके बस कैंची से कट करते जाइए और बहुत ही अच्छी हमारी मठरी बनकर तैयार हो जाती है। तो चलिए अब हम दूसरी डिज़ाइन बनाते हैं। तो ये देखिए मैंने यहाँ आटे की बॉल ली है, उसको तोड़कर इस तरह से छोटे-छोटे पार्ट्स में कर लिया है और इसको स्पून पे किसी कांटे वाले चम्मच पे इस तरह से सेट करके लगा के और ऊपर से हल्का सा रोल करेंगे तो ये भी एक अच्छी सी मठरी की डिज़ाइन बनकर आ जाती है। ये देखिए मैं आपको दिखाती हूँ, इस तरह से इसको हल्का सा हाथों से फैलाना है और इसको किसी भी कांटे वाले चम्मच पे इस तरह से प्रेस करके लगा देना और पीछे की साइड से इसको हम हल्का सा रोल करेंगे तो हमारी बहुत ही यूनिक सी अच्छी सी डिज़ाइन बन जाती है इसमें। जैसे बच्चे मैक्रोनी वगैरह खाते हैं ना, सेम वही डिज़ाइन बनती है और बच्चों को ये बहुत पसंद आती है। तो चलिए फटाफट से हम इसको भी बना लेते हैं। मैं आपको एक और दिखा दे रही हूँ। ये देखिए इस तरह से इसको कांटे वाले चम्मच पे लगाना है थोड़ा सा प्रेस करके और पीछे से रोल करना है। तो ये बहुत ही अच्छा हमारा एक मठरी और बनकर तैयार हो गया है एक डिज़ाइन का। तो देख सकते हैं आप कितना अच्छा लग रहा है। तो चलिए अब ये लास्ट पीस बचा है, इसको हम क्या करेंगे कि जैसे हम नॉर्मल namakpare बनाते हैं उस तरह से इसकी डिज़ाइन मैं बना लेती हूँ, क्योंकि हमारी श्रुतिका से अब रहा नहीं जा रहा है, उनको खाने की बहुत ही जल्दी वो हो रही है। बोल रही मम्मी आप कितना टाइम लगा रही हो बनाने में। तो देखिए मैं इसको नॉर्मल रोटी की तरह बन बनाकर और डायमंड शेप में कट कर ले रही हूँ, जैसे हम लोग बर्फ़ी वगैरह कट करते हैं। तो ये देखिए ये भी हमारी एक अच्छी सी डिज़ाइन, ये तो अक्सर हम लोग बनाते रहते हैं इस तरह से।
बनाकर मैंने तैयार कर लिया है। तो चलिए फटाफट से मैं कर लेती हूँ इन सारी मठरियों को फ्राई और बच्चों को देती हूँ खाने के लिए। तो यहाँ दूध भी आ गया था तो मैंने दूध भी खाली कर लिया है भगोने में और मैं इस साथों साथ इसके बना लेती हूँ चाय, क्योंकि भाई मठरी बन रही है तो चाय तो बनना ज़रूरी है। मठरी के साथ चाय का स्वाद ही दुगना हो जाएगा उसका। तो ये देखिए मैंने एक साइड गैस पे चढ़ाया है चाय बनने के लिए और दूसरी साइड तेल गर्म होने के लिए रख दिया है। जब तक हम इधर मठरी अपनी बनाकर तैयार करेंगे उधर हमारी चाय भी बन जाएगी। तो ये देखिए मैं इसमें डाल दे रही हूँ। तो सबसे पहले मैं सिंपल वाले ही फ्राई कर लेती हूँ, क्योंकि श्रुतिका को बहुत ही जल्दी हो रही है खाने की, तो मैं उनको दे देती हूँ एक बार फ्राई करके थोड़ा सा खाने के, वो खाती रहेगी, तब तक मैं आगे अपना बनाती रहूँगी। और उधर दूध हमारा बॉयल हो गया है तो मैं इसमें चाय पत्ती, चीनी, अदरक सब डाल देती हूँ फटाफट से। तो ये देखिए मैंने चाय पत्ती डाल दी है और इसमें मैं डाल दे रही हूँ चीनी और इस साथों साथ मैं अदरक भी डाल दूँगी, क्योंकि हमारा दूध बॉयल हो गया है अच्छे से, तो दूध फटने का कोई चांस नहीं है। तो ये देखिए मैंने अदरक को भी इस तरह से कूट के इसमें डाल दिया है और हमारी चाय एक साइड बनती रहेगी इधर, तब तक मैं फटाफट से मठरियाँ बनाकर तैयार कर लेती हूँ। तो ये देखिए इसको हल्का हल्का गोल्डन ब्राउन आ जाए कलर इसमें, बस तुरंत निकाल लेना है। तो ये देखिए मैंने इसको निकाल लिया है और हमारी चाय भी अच्छे से बॉयल हो रही है काफ़ी। और ये देखिए मैं जो ट्राई एंगल शेप में मैंने बनाई थी मठरी, उसको भी मैं फ्राई कर लेती हूँ और ये बहुत ही अच्छी बनती है, बहुत ही khasta karari. इसमें भी हल्का गोल्डन कलर आ जाए, बस इसको हमें निकाल लेना है। और अब मैं मून शेप वाले भी अपने फ्राई कर लेती हूँ और देखिए ये देखने में कितना अच्छा लगता है, काफ़ी फूल जाते हैं ये बनाने पे और बहुत ही आप इसको काजू शेप कहिए या मून शेप का कहिए, बहुत ही अच्छा लगता है ये खाने में। और अगर आपके घर में कोई मेहमान आ जाए ना तो आप उनको इस तरह से भी बना कर दीजिए, कसम से उनको बहुत ही अच्छा लगेगा देखने में भी और खाने में, बच्चे तो इसके दीवाने हो जाएंगे। तो ये देखिए मैंने लास्ट में डाल दिया है ये माइक्रोनी शेप के जो हमने बनाए थे और इसको भी मैंने फ्राई कर लिया है, ये भी बहुत ही अच्छे लगते हैं। और अब हमारा लास्ट बचा है ये जो हमने कैंची से कट करके बनाया है, ये भी बहुत ही अच्छे बनते हैं, बिल्कुल khasta karare, एकदम बिल्कुल बढ़िया क्रिस्पी सा। और ये देखिए मैंने इसको भी फ्राई कर लिया है। तो चलिए हमारी सारी मठरी अच्छे से फ्राई हो गई है, हमने इसको सारे को तल के निकाल लिया है। और ये देखिए मैंने यहाँ प्लेट में इसको लगा लिया है। ये है हमारे नॉर्मल वाली जो हम namakpare जैसे बनाते हैं डिज़ाइन का, और ये हमारा है मून शेप वाली डिज़ाइन का। देख सकते हैं बहुत ही अच्छा लग रहा है देखने में और खाने में भी उतना ही अच्छा और क्रिस्पी बना है। और इधर मैंने रखे हैं दोनों एक में ही करके रख लिया है मैंने, जो हमने माइक्रोनी शेप में बनाए थे और ट्रायंगल शेप की मठरी जो बनाकर तैयार की थी वो। और देख सकते हैं आप इसकी सारी लेयर्स बिल्कुल अलग-अलग दिख रही हैं और इसमें कितना अच्छा डिज़ाइन उभर कर आया है, बहुत ही यूनिक सा। और इसको हमने जो कैंची से बनाया था, देखिए कितनी क्रिस्पी और कितनी खस्ता बने हैं। तो आप भी अपने घर में इस तरह से ज़रूर बनाइएगा इसको और हमारी वीडियो पसंद आ रही हो तो इसको लाइक शेयर कमेंट भी ज़रूर कीजिएगा। तो देखिए मैंने बना ली है चाय, मेरी रेडी हो गई है। तो मैं अब थोड़ा थोड़ा सब में से ले के रख लेती हूँ और ले चलती हूँ अपनी फैमिली के पास और चाय का एंजॉय करते हैं हम लोग। बनाते बनाते तो मुझे हो गई थी लगभग शाम के चार बज गए थे। तो हमारी चाय और mathari बिल्कुल तैयार है। आप भी पीजिए, अपने घर वालों को पिलाइए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।